तो दोस्तों, समोसे खाने तो हर किसी को पसंद होते हैं और ख़ासकर तब जब शाम की चाय पी रहे हों और ये समोसे मिल जाएँ तो फिर क्या ही बात हो। तो चलिए आज बनाएँगे बिना झंझटों के हम ये समोसा रोल, जिसमें ना तो फिलिंग भरने की कोई टेंशन है और ना ही फ्राई करते समय खुलने का कोई डर है। और मेरे इस तरीके से अगर आप समोसे बनाते हैं तो हर बार उतने ही टेस्टी, उतने ही क्रिस्पी ये बनेंगे, बाहर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट और एकदम चटपटे से। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर ये वीडियो या रेसिपी आपको पसंद आई तो आप प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो इस टेस्टी से नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले दो कप लेंगे मैदा। आप मैदे की जगह पे गेहूं का आटा भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद टेस्ट के अकॉर्डिंग सबसे पहले इसमें नमक ऐड करेंगे। एक छोटा चम्मच अजवाइन लेंगे जिसे क्रश करके दोनों हाथों से डाल देंगे। और उसके बाद यहाँ पर तीन से चार बड़े चम्मच हम घी डालेंगे। आप इसमें रिफाइंड ऑयल भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें आज घी डाल रही हूँ। घी से ये एकदम क्रिस्पी बनेंगे। अब यहाँ पर इन सारी चीज़ों को हाथों से मसलते हुए मिक्स करेंगे और दोनों हाथों से रब करते हुए हमें तब तक मिक्स करना है जब तक कि इसका ब्रेड क्रम की तरह ट्रैक्शन ना आ जाए। तो कुछ देर यहाँ मसलने के बाद जो घी है वो मैदे में अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। और हथेली के बीच इसे रखते हैं तो ये लड्डू का आकार ले रहा है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर मोयन जो है वो अब परफेक्टली लग गया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हमें इसका डो बनाना है। यहाँ पर जो डो है वो नॉर्मल आटे से थोड़ा टाइट रहेगा। एक बार में सारा पानी ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करते हुए ही ऐड करें। तो यहाँ पर टाइटली डो बनाकर रेडी कर लिया है। उसके बाद किसी गीले टॉवल से या फिर गीले टिश्यू पेपर से आप लगभग 15 से 20 मिनट के लिए इसे कवर करके रख दीजिए। समोसे की स्टफिंग तैयार करने के लिए हम यहाँ पर 4 से 5 मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लेंगे और इसे ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लेंगे।
चाहे तो
तो इसे हाथ से भी मैश कर सकते हैं, लेकिन ग्रेटर से ये लम्स फ्री रहता है, इसमें आलू की गुठली बिल्कुल नहीं रहेगी। अब उसके बाद इसमें कुछ फ्लेवर्स ऐड करेंगे, जिसमें सबसे पहले टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक डालेंगे, एक टीस्पून चिली फ्लेक्स डालेंगे, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे, हाफ टी स्पून गरम मसाला ऐड करेंगे, साथ ही हाफ टी स्पून कुटी हुई हरी मिर्च को ऐड कर देंगे, हाफ टी स्पून अमचूर पाउडर ऐड करेंगे और एक चुटकी इसमें ऐड करेंगे हींग और दो से तीन बड़े चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे। और उसके बाद इसमें तीन बड़े चम्मच डालेंगे हम कॉर्न स्टार्च यानी कि कॉर्नफ्लावर। अब उसके बाद सारी चीज़ों को हाथों से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर हमने आलू की स्टफिंग भी तैयार कर ली है और इसे रखेंगे साइड में। चलते हैं आटे की तरफ। अब यहाँ पर समोसे के डो को रखे हुए लगभग 15 से 20 मिनट हो चुके हैं।
अब इस
डो को हमने तीन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है। अब उसके बाद उसमें से एक हिस्सा लेंगे और उसमें थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे और बेलन की मदद से इसे रोल करेंगे। इसको नॉर्मल रोटी से थोड़ा थिक रखेंगे। यहाँ पर हमने इसे रोल कर लिया है। अब इसके सेंटर में हमने किसी भी गोल सांचे का बर्तन रखना है या फिर आप ढक्कन भी रख सकते हैं।
इसमें
और तैयार की हुई आलू की जो स्टफिंग है उसको भी हम तीन पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे और उसमें से एक हिस्सा लेंगे, उसको जो रोल करके हमने चपाती बनाई है उसके चारों तरफ स्प्रेड करेंगे। और इस स्टफिंग को फैलाने के लिए आप या तो स्पून का हेल्प ले सकते हैं या फिर किसी भी नाइफ से भी आप इसे स्प्रेड कर सकते हैं। और आलू की इस लेयर को हमने बहुत ही पतली लेयर में फैलाना है, इस लेयर को मोटी ना करें। अब सेंटर में रखे हुए इस सांचे को हम निकाल लेंगे और अब उसके बाद पिज़्ज़ा कटर लेंगे और पिज़्ज़ा कटर की हेल्प से इसको 16 पार्ट्स में हमने डिवाइड करना है। और आप इसका साइज़ अगर बड़ा रखना चाहते हैं तो आप इसे 14 पार्ट्स में भी डिवाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इन्हें 16 पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है। अब उसके बाद इसके सेंटर में हम पानी लगाएँगे। दोस्तों, यहाँ पर पानी लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि जब हम इन्हें रोल करेंगे तो ये पानी की हेल्प से ही चिपके रहेंगे और फ्राई करते वक्त ये बिल्कुल नहीं खुलेंगे। तो दोनों साइड से जो इसके किनारा है उसमें भी मैंने इसमें पानी लगा लिया है और सेंटर में भी पानी लगा लिया है। अब कटिंग किए हुए पीस में से एक पीस उठाएँगे और उसे थोड़ा सा स्ट्रेच करेंगे और टाइटली इसे रोल करेंगे। देखिए कुछ इस तरह से। और जिस तरफ़ से हमने पानी लगाया था, उसको थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि ये अच्छी तरह से चिपक जाए। तो आप देख सकते हैं कितना सुंदर ये रोल बनके तैयार हुआ है। और अब इसी तरीके को फॉलो करते हुए जितने भी रोल आपने तैयार करने हैं, सारे एक साथ पहले बनाकर तैयार कर लीजिए। इसी तरह से मैंने सारे समोसा रोल बनाकर तैयार कर लिए हैं। और जिस तरीके से हमने ये रेसिपी बनाई है, इससे लगभग 48 से 50 समोसा बनके, मिनी समोसा बनके हमारे तैयार हो जाएँगे। अब इन्हें फ्राई करेंगे तो मीडियम फ्लेम पर मैंने ऑयल को गर्म कर लिया है और उसके बाद एक एक करके हम इन मिनी समोसाज को इसमें डालेंगे। तो जितने एक बार में आपके आते हैं, आप बेफिक्री से इसे डाल दीजिए। ना तो ये खुलेंगे फ्राई करते वक्त और ना ही कोई प्रॉब्लम करेंगे, बहुत आसानी से ये बनके तैयार हो जाएँगे। और इसे डालने के बाद किसी भी स्पैचुला से सिर्फ हमें ऑयल को घुमाना है, हमें इन समोसास को टच नहीं करना है। इस तरीके से इक्वली ये फ्राई होंगे समोसा चारों तरफ से। तो यहाँ पर ये डार्क ब्राउन कलर आने तक मैंने इन्हें फ्राई कर लिया है और जब ये अच्छी तरह से फ्राई हो जाएं तो इनके बाद हम इन्हें निकाल लेंगे। अब निकालते वक्त हमें क्या करना है कि हमें इसे डायरेक्टली प्लेट में नहीं रखना है। निकालने के बाद हम इसे इसके कोई स्ट्रेनर में निकालेंगे ताकि जितना इसका एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए और इस तरीके से ये सौगी भी नहीं होंगे, लंबे टाइम तक क्रिस्पी बने रहेंगे। तो इस तरीके को फॉलो करते हुए हमने सारे मिनी समोसाज बना के तैयार कर लिए हैं। देखने में इतने खूबसूरत लग रहे हैं, खाने में भी बहुत टेस्टी लगेंगे ये और घर में सभी को बहुत पसंद आएंगे। तो चाय के टाइम पे बनाएं, चाहे इन्हें ब्रेकफास्ट में बनाएं, बहुत ही बहुत ही बढ़िया स्नैक है। और आगे होली भी आ रही है तो त्योहारों पे तो ऐसी डिशेस बनती रहती हैं, तो इन्हें ज़रूर बनाकर रख लीजिए एयर टाइट कंटेनर में। तो लीजिए तैयार है यहाँ पर हमारे मिनी समोसाज। बहुत ही सिंपल रेसिपी है और बहुत ही आसान तरीके से हमने इसे बनाया है। तो मैं आपको इसको दिखाती हूँ तोड़कर कि ये कितना क्रिस्पी बना है। तो सुना आपने कितनी क्रिस्पी ये बने हैं मिनी समोसाज, और इसी तरीके से आप भी बनाएंगे तो आपके भी मिनी समोसाज हर बार इसी तरह से क्रिस्पी बनेंगे। तो दोस्तों रेसिपी बहुत अच्छी है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अच्छी लगी हो तो रेसिपी को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।